sanskrit darshan चैनल में आप सभी का स्वागत है। कारक प्रकरण चल रहा है और सप्तमी का अध्ययन कर रहे हैं। आज हम कुछ सूत्रों के बारे में जानने का प्रयास करेंगे। आज मैं सूत्र लिखने का प्रयास कर रहा हूं यहाँ पर क्रम से तीनों, फिर उनकी व्याख्याएं समझाई जाएंगी। उसके बाद अब थोड़ा सा ऐसा नहीं कि पहले एक सूत्र लिख लिया एक, फिर उसकी व्याख्या, फिर सूत्र। आज ये अंतिम वीडियो है सप्तमी विभक्ति का, उसके बाद हम कर्म प्रवचनियों के बारे में जानेंगे। ठीक है। साधु निपुणाभ्याम अर्चायाम, निपुणाभ्याम अर्चायाम सप्तम्य प्रते। ठीक है, एक तो ये हो गया। इसी का एक वार्तिक है, इसी के लिए प्रयोग किया गया है वो आ प्रत्यादिभि रीति वक्तव्यम। ठीक है, एक तो ये इसके बारे में जाना है, ये इसी का ही है बस। दूसरा है प्रसिद्धोत्सुकाभ्याम तृतीया च। ठीक है, एक सूत्र और है तीसरा, नक्षत्रे चालुपी। ये तीन सूत्र हैं और तीनों सूत्रों के बारे में हम जल्दी जल्दी इनके बारे में देखेंगे। और ये अंतिम है सप्तमी विभक्ति का, उसके बाद कर्म प्रवचनीय, कर्म प्रवचनीय के बाद में फिर षष्ठी का प्रयोग किया जाएगा। ठीक है, मेरी जो वीडियो है बड़ी विस्तृत हो रही है, ये मुझे भी लग रहा है, लेकिन मेरा उद्देश्य मैं बता चुका हूं आपको, मेरा उद्देश्य केवल वीडियो को जल्दी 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 खत्म करना नहीं है, एक एक सूत्रों को व्याख्या करना है, उनके द्वारा चीजों को समझना है। मैं इनका फिर सार भी देने का प्रयास करूंगा, वो दो या तीन वीडियो में सारे कारकों का रहेगा, जिससे कि एक बार जो अध्ययन करने वाले हैं वो एक बार उस सार को अध्ययन करना है, सार में कुछ समझ में नहीं आता है तो फिर इनको विस्तृत में जाकर के अध्ययन कर सकें। उनके पास दो विकल्प रहेंगे, इसीलिए इनको विकल्प दे रहा हूं विस्तृत में, क्योंकि कभी कभी ऐसा होता है कि हम सार तो समझ लेते हैं लेकिन उसमें बहुत सारी चीजें ऐसी होती हैं जो समझ से परे हो जाती हैं, तो हम उसके लिए फिर ट्यूटर की आवश्यकता पड़ती है, अर्थात कुछ अध्यापक की आवश्यकता पड़ती है, वो हमें उपलब्ध नहीं हो पाते, तो वहां बहुत समस्या आती है। तो वो समझ में नहीं आ रही है तो मैं उसके लिंक सारे जितने भी समझाऊंगा मैं सार में सूत्रों को, उन सूत्रों को लिंक भी बीच नीचे रहेगा, जिससे कि आपको यदि कोई सूत्र में व्याख्या समझ में नहीं आ रही है संक्षिप्त विधि से, तो उसमें इसमें जाकर के जो विस्तृत रूप से समझाया है उसमें जाकर के उसको देख सकें। तो ये दोनों प्रकार से लाभ मिलने की संभावना रहेगी। तो हम इसके उदाहरणों पर चलते हैं सीधे और इनको देखते चलेंगे, क्योंकि साधु और निपुण हमने शब्दों को बहुत पढ़ा है, लेकिन यहाँ क्यों है क्या नहीं है ये पूरी डिटेल में इसमें जानेंगे। लेकिन उदाहरण लेने के बाद देखिए, पहले हम इसका उदाहरण लेते हैं, ठीक है। अच्छे बालक अपने माता पिता सम्मान करते हैं। थोड़ी सी बात समझ में आ जाएगी। साधु और निपुण यहां दो शब्दों का प्रयोग किया गया है और इसमें अर्चायाम, अर्चायाम का सीधा तात्पर्य है सम्मान से है यहां, है ना, किसी का सम्मान करने से है, पूजा करने से है। अर्चना वैसे कहते भी हैं अर्चना करना, तो वो कह रहे हैं कि सप्तमी, उसमें सप्तमी का प्रयोग होता है, लेकिन अप्रति, अप्रति का मतलब प्रति, यदि प्रति शब्द का प्रयोग ना किया गया हो तो, है ना, प्रति एक उपसर्ग के अंतर्गत ही आता है। उपसर्ग के बारे में हम कर्म प्रवचनीय में जानेंगे। कर्म प्रवचनीय पूरा उपसर्ग पर ही आश्रित है। इसमें फिर वक्तव्य में कह दिया है कात्यायन जी ने कि नहीं, ऐसी बात नहीं है। तो इस वार्तिक के द्वारा वार्तिक में जो कात्यायन है उन्होंने कहा है कि प्रति ही नहीं है, इसमें आप फरी प्लस अनु, इन दोनों उपसर्गों को और ले लीजिए तब ये पूरा होता है। तो साधु और निपुण का जो प्रयोग किया जाएगा, यदि ये शब्दों का प्रयोग ना किया गया हो तो सीधे सप्तमी का प्रयोग किया जाता है। तो यहां कह रहा है कि अच्छे बालक अपने माता पिता का सम्मान करते हैं, तो सम्मान साधु और निपुण, साधु का यहां जो प्रयोग है, साधु का मतलब सा, सा, साधु साधु प्रयोग में हमने पढ़ा था पीछे बार, तो उसमें सज्जन से संबंधित लिया गया था, यहां सज्जन के साथ साथ सम्मान से संबंधित है, याद रखना इस बात का, इसलिए इसको दोबारा प्रयोग किया गया है। निपुण का भी यही तात्पर्य है। निपुण का मतलब है कुशल से नहीं है, निपुण का मतलब है वो सम्मान से है। सम्मान यानी पूजा करने में, अर्चना करना, पूजा अर्चना कैसे होगी, वो एक तरह से सेवा ही होती है, ठीक है। तो अच्छे बालक, ये इसलिए उलझ जाते हैं, ये इनका जब प्रयोग याद कर लेते हैं तब भी दिमाग में सही से नहीं बैठ पाता। इसका कारण है कि ये पर्यायवाची के रूप में यहाँ प्रयोग किया जाते हैं संस्कृत में। तो क्या बन जाएगा, अच्छे की संतः बालकः पितृ, अब अपने की लगाना पितृ माता पिता का, अपने अपने से शब्द है माता पिता स्व लगा ली लगाना चाहे तो सम्मान की यहां साधु आ जाएगी, है ना, भवंती, ये प्रयोग हो जाएगा। तो कह रहे हैं कि वो बालक जो है अपनी माता के प्रति, माता पिता के प्रति साधु हैं। अब साधु कौन होगा? साधु को मतलब यहाँ पूजा पाठ से ही, यहाँ मतलब सेवा से ही लिया जाएगा, याद रखना है इसका। और जो असज्जन होते हैं, दुष्ट होते हैं, वो माँ बाप को गालियां भी देते हैं, तो वहां से हट करके यहाँ थोड़ी पूजा पाठ में या श्रद्धा में, सम्मान में चीजें चली जाती हैं, इसलिए साधु का यहाँ प्रयोग किया गया है। ठीक है, बस इस छोटे छोटे इसमें दो तीन उदाहरण हैं, बस उनको ही प्रयोग करना है और कुछ नहीं है। चलिए अगले उदाहरण चलते हैं। गुरुकुल के छात्र गुरुजन के प्रति शिष्ट हैं। अब यहाँ प्रति शब्द आपको दिखाई पड़ रहा है, लेकिन प्रति का जब संस्कृत में प्रयोग करेंगे तो उसमें प्रति शब्द को नहीं प्रयोग किया जाएगा, बस इसका ये मतलब है। अब गुरुकुल के छात्र किसके प्रति हैं? गुरुजनों के प्रति, है ना। कैसे हैं? शिष्ट हैं। अब शिष्ट का मतलब वो सम्मान करते हैं, उनकी सेवा भाव करते हैं, यहाँ सीधा तात्पर्य लिया गया। संस्कृत जो है वो ज्यादातर भाव पर चलती है, उसका भाव क्या निकल रहा है, अर्थ पर चलती है। जो बात मैंने बताया एक बार, अनुवाद जब एक भाषा से दूसरी भाषा में चाहते हैं, अनुवाद का तात्पर्य यही होता है, अनुवाद यानी जो बाद में कहा जाए, ठीक है, अनुसरण किया जाए किसी का, तो अन्य भाषा में जाकर के उसका भाव भी चेंज हो जाता है, बदल जाता है, उसके अनुसार ही बातें यहाँ समझ में आनी चाहिए और समझने का प्रयास भी करना चाहिए। तो यहाँ तो कहाँ के छात्र हैं? गुरुकुल के छात्र हैं। क्या बन जाएगा? गुरुकुलस्य छात्राः, गुरुजनों के प्रति कौन सी विभक्ति आएगी इसमें? गुरुजनेषु, है ना। अब शिष्ट की क्या आएगी? शिष्ट की साधु में हम निपुण भी लगा सकते हैं, निपुण भवंती। अब निपुण, इसको परिवार सुनने के बाद में निपुण शब्द से अर्थ लगाने में थोड़ा दिक्कत हो जाएगी, तो इसलिए यदि हमें सूत्रों को थोड़ा सा भी पता है तो समझ में आ जाएगा उसके अर्थ के अनुसार, इसलिए इन्हें प्रयोग किया गया है। चलिए, ये इसमें बस इसका तात्पर्य यही है इन दोनों का। ये जो वार्तिक जो प्रयोग किया गया है, वार्तिक प्रयोग केवल प्रति, परि और अनु इन उपसर्गों को और देने के लिए कहा गया है कि प्रति के साथ तो नहीं होगा, इनके साथ भी इनका प्रयोग नहीं किया जाएगा सप्तमी का। ठीक है, चलिए अब हम इस पर चलते हैं दूसरे सूत्र पर।
केशों को संवारने में लगे रहने वाले छात्र कब पढ़ेंगे। चलिए इसको मैं उदाहरण लिख लिया है। अब देखिए, प्रसिद्ध और उत्सुक ये दो शब्द हैं और दोनों का तात्पर्य एक ही है, तत्पर, है ना, तत्पर या आसक्त। ठीक है, आसक्त मतलब किसी की तरफ उनके लगाव होना। जब किशोरावस्था आती है तो किशोरावस्था में, और मैं तो ये देख रहा हूं कि मनुष्य का जीवन ही दूसरों को इंप्रेस करने में, यानी प्रभावित करने में ही चला जाता है। जो दूसरों को लगाव में लगा रहता है कि मुझसे प्रभावित हो, और बचपन से शुरुआत होती है ये भाग दौड़ और अंतिम अवस्था तक ये खत्म नहीं होती। इसी के लिए लोग पता नहीं कितने कितने कृत्यों को करता है, केवल दूसरा का ध्यान चाहता है कि मुझे मेरी तरफ ध्यान दें। इसमें जो संभावना खराब होने की होती है बच्चों की, वो यही होती है कि परिवार वाले यदि उसको तरफ सही से ध्यान नहीं देते तो उसकी प्रवृत्ति खराब की तरफ चली जाती है, गलत की तरफ चली जाती है, क्योंकि उसको टोकने में वो देखता है कि ज्यादातर समाज गलत चीजों को ज्यादा ध्यान देता है तो वो उस गलत चीज को करने लग जाता है। एक साइकोलॉजिकल भी है, थोड़ा सा बात लंबा हो जाता है, तो साइकोलॉजिकल ये कहती है, मनोविज्ञान ये कहता है कि यदि सारा वातावरण सकारात्मक प्रवृत्ति का हो जाए तो एक प्रतिशत भी संभावना नहीं होती कि बच्चा गलत रास्ते पर चला जाए, क्योंकि उसको पता है कि गलत चीजों को ज्यादा समाज में तवज्जो दी जा रही है। हर व्यक्ति, मैं हर दूसरे व्यक्ति की नहीं कह रहा हूं, हर व्यक्ति अपने पूरे दिन का जितना भी चौबीस घंटे होते, जितने समय में वो बातें करता है वो नकारात्मक ही बातें करता है, दूसरे की ही चर्चा करता है। दूसरे की दो ही चीजें होती हैं, एक तो दूसरे की बुराई करना, नब्बे परसेंट हिस्सा उसका बुराई का रहता है, चाहे वो राजनीति के विषय में हो, किसी पड़ोसी के विषय में हो, अपने रिश्तेदार के विषय में हो, दूसरे बच्चों के विषय में हो, अपने बच्चों के भी विषय में, वो नकारात्मक ही दृष्टि रखता है और उसी के बात पर चर्चा करता चला जाता है। तो बच्चे बड़े होशियार होते हैं और चेतन मन जो होता है बड़ा समझदार होता है कि जहां उसको आ, मिलता है। ये मुझसे प्रश्न पूछा गया था, थोड़ा सा रोकूंगा, कि बच्चे जो होते हैं वो गलत रास्ते पर क्यों चले जाते हैं। तो मैंने एक पूछा, मैं एक बार बारहवीं की क्लास ले रहा था, अचानक ऐसे ही भेज दिया था मुझे साइंस की क्लास में, संस्कृत का आदमी साइंस की क्लास में क्या पढ़ाएगा, तो वहां मुझसे पूछा गया था क्या गलत रास्ते पे क्यों पड़ जाते हैं गुरु जी सब बच्चे ज्यादातर, जो नई पीढ़ी होती है कोई और। तो वहां मैंने इसको भी वैसे ही बताया था, वो आज फिर मैं बताने का थोड़ा प्रयास करूं कि गलत रास्ते पर जाता ही इसलिए है कि वहां ध्यान मिलता है बच्चे को। जहां ध्यान मिल जाता है बच्चा बस वहीं शुरू हो जाता है कि ये यहां ध्यान सरल है, और गलत रास्ते पर सरल भी है, क्योंकि एक बार गलत काम करो तो सब लोग उसी पर, एक बार चोरी कर लो तो सारा मोहल्ला उसको चोर चोर जिंदगी भर जीवन निकल जाएगा उसका, मर जाएगा, लेकिन वो उसको भूलेगा नहीं। लेकिन अच्छी बातों को समाज बहुत जल्दी भूल जाता है, गलत चीजों को वो कभी भूलता ही नहीं, उसी की तरफ ध्यान देता है। हम जिस पर ध्यान देते हैं, जिस पर दृष्टि डालते हैं, वो चीजें ग्रोथ कर जाती हैं, बढ़ जाती हैं। इसलिए समाज में यदि गलत कार्य हो रहे हैं तो उसके जिम्मेदार कहीं ना कहीं हम हैं, क्योंकि हमने गलत चीजों को देखा, महसूस किया और पढ़ा। क्योंकि अखबार भी आज गलत चीजों को दिखा रहा है, समाचार भी गलत चीजों को दिखा रहा है, मतलब हमारा सारा जो समूह है, जो शक्ति है, वो सारी गलत चीजों पर दृष्टि किए हुए है। तो गलत चीजों पर दृष्टि देखने के बाद जब देखते हैं कि गलत चीजों को ज्यादा दिखाया जा रहा है, तो वहीं आदमी संलिप्त हो जाता है। ये मेरी थोड़ी व्यवस्था थी, हो सकता है मैं गलत हूं। खैर ये बात आ जाती है तो कभी कभी चीजें निकलती हैं। तो केशों को संवारने में लगे रहने वाले छात्र कब पढ़ेंगे, ये पूछा है। तो यहां पर आसक्त जो शब्द है, किसको संवारने में लग रहे हैं? केशों को संवारने में लगे हुए हैं। तो लगे रहना यहां जिसमें लगे रहे उसमें तृतीया भी होती है और सप्तमी का प्रयोग भी किया गया है। चा याद रखना, चा जब भी आ जाए तो मैं बता रहा हूं आपको जो सूत्र है वो तृतीया के लिए है, लेकिन चा से सप्तमी का भी प्रयोग किया गया है, क्योंकि तृतीया अगर नहीं बताते यहां तो चा से फिर तृतीया का प्रयोग किया जाता, इसलिए मैं दोनों चीजें बता देता हूं। ये बहुत प्रश्न आ जाते हैं जब बड़ी कक्षाओं का अध्ययन करेंगे, टी जी टी पी जी टी में आप कभी पीछे के पेपर देखना, उनमें सूत्र दे देंगे तो उनको पूछ लेंगे कि चा का ये चा से क्या तात्पर्य है यहाँ, ये बहुत गहनता से पूछ लेते हैं कभी कभी क्वेश्चन, तो वहां ये काम करेंगे। तो क्या बन जाए, क्या बन जाएगा? केशेषु, ठीक है, प्रसिता यानी कि संवारने में लगा रहना, सीधा इसमें पूरा प्रयोग किया जाएगा, है ना, ये वाला प्रसितः छात्राः कदा पठिष्यन्ति, कब पढ़ेंगे। वो कह रहा है प्रसिद्ध, इसमें शब्द प्रयोग किया गया है क्योंकि लगा रहना, आसक्त रहना, मतलब उसमें उसका दिमाग कहां चला गया है, उसके बालों में ही रह रहा है, बालों को संभालता रहता है। तो कह रहा है कि जो बच्चे हैं, जो छात्र हैं, वो यदि श्रृंगार की तरफ, उनको विष के समान माना गया है छात्र के लिए श्रृंगार, वह श्रृंगार की तरफ अगर ध्यान चला गया तो फिर वो पढ़ाई से विमुख हो जाता है, पढ़ाई से उनको दूर हो जाते हैं, छूट जाते हैं। तो केशेषु प्रसिता छात्रा कदा पठिष्यन्ति, ठीक है। चलिए अगले उदाहरण पर चलते हैं। देखिए इसमें इसमें तृतीय विभक्ति का भी प्रयोग हो जाएगा, वो छूट गया था, केशई, ठीक है। ये बस इसमें इसमें दो ही चीज होंगी, सप्तमी का प्रयोग होगा और तृतीय का भी प्रयोग किया जाएगा।
सिनेमा में आसक्त बालक सदाचारी नहीं रह सकते। ठीक है, ये वही चीज है जो व्यक्ति सिनेमा देख रहे हैं तो वो सदाचार के गुण भूल जाते हैं, लेकिन मेरा ये संपूर्ण रूप से सही है ऐसा नहीं है, प्रतिशत का फर्क पड़ जाता है, प्रतिशत कुछ ज्यादा है और कुछ कम है। सिनेमा से कुछ लोग बन भी गए हैं, ऐसी बात नहीं है। तो यहां पर फिर फिलोसफी में नहीं जाना चाहते हम, दर्शन में, दर्शन में जाने से साइंस जो अनुवाद है भूल जाते हैं। सदाचारी नहीं रह सकते, सदाचारी कौन नहीं रह सकते, ये आसक्त शब्द इसमें लगा हुआ है। ठीक है, अब किसमें आसक्त, किसमें उत्सुक, ये ध्यान रखना है। जिसमें आसक्त हो, जिसमें उत्सुक हो, जिसमें तत्पर हो, उस शब्द से सप्तमी और तृतीया का प्रयोग किया जाता है। तो यहां पर सिनेमा में आसक्त है, लगा हुआ है, तो क्या बन जाएगा, सिनेमा को चलचित्र बोला जाता है, चलचित्रेषु, है ना। अब आसक्त का उत्सुकः बन जाएगा, उत्सुकः बालकः सदाचारिणः न भवन्ति। कह रहा है ये कि चलचित्रेषु उत्सुकः बालकः सदाचारिणः न भवन्ति, अर्थात वो सदाचारी नहीं रहते हैं। चलिए, ये उम्मीद है दोनों समझ में आ गए होंगे। इसमें दो ही दो शब्द थे, साधु था और निपुण था। नीचे जो वार्तिक है वो परि और अनु के लिए प्रयोग किया गया है, प्रतितो पहले वाले से ही बता दिया गया है। प्रसिद्धोत्सुकाभ्याम तृतीया चा, इसमें प्रसिद्ध है और उत्सुक है, ये दोनों से तात्पर्य है लगाव से, आसक्ति से, तत्परता से। ठीक है, तो अब नक्षत्र चालू और है, इसको देख लेते हैं। चलिए, इसमें फिर तृतीया रह गया, इसमें चलचित्र ही बन जाएगा। ठीक है, तृतीया में क्या बन जाएगा, चलचित्र ही, इतना प्रयोग कर लेंगे इसमें। मघा नक्षत्र में उड़द और भात खावें। ठीक है, यहां थोड़ी सी बात समझ लें अब। नक्षत्र है और लुपी है, दो प्रयोग किए गए हैं। अर्थात नक्षत्र जो शब्द है, सत्ताईस नक्षत्र होते हैं, उन नक्षत्रों में तद्धित प्रत्यय का यदि प्रयोग हो रहा हो और उसका लोप हो रहा हो तो उसमें सीधे सप्तमी का प्रयोग किया जाता है। ये वैसे तो मुझे नहीं समझाना चाहिए था, क्योंकि ये प्रत्यय में जब प्रयोग किया जाएगा तब इसमें प्रयोग किए जाएंगे, लेकिन इसमें दे रखा है तो इसको बताने में कोई भी हर्ज नहीं है, इसको ले लेते हैं। तो इसमें याद रखना है, सीधे ज्यादा दिमाग नहीं लगाना कहां किसका लोप हो रहा है, सीधे जो नक्षत्र दे रखे हैं, जैसे ये नक्षत्र है, सीधे इसमें सप्तमी का प्रयोग कर दिया जाएगा। ठीक है, सप्तमी का भी प्रयोग होगा और तृतीय का भी प्रयोग इसमें किया जाएगा। चलिए, तो क्या बन जाएगा इसमें, मघासु, या नीचे लिख लेते हैं फिर भूल जाते हैं इसको, मघाभी। ठीक, सप्तमी और तृतीया पूरा हो गया यहां तक ही। तो माशोदनम वक्षेत, ठीक है, इसमें थोड़ी सी मात्रा दो लगेंगी, तो ये बन गया मघा नक्षत्र में। सीधा इसमें प्रयोग सप्तमी करिए और तृतीया करिए, सीधा प्रयोग कर लीजिए। चलिए, बड़ा सा है थोड़ा ये। गर्मी की शांति के लिए ज्येष्ठ नक्षत्र में केवड़ा की मिश्रित जल का सेवन करना चाहिए। ठीक है, गर्मी की शांति के लिए ज्येष्ठ नक्षत्र में केवड़ा मिश्रित जल का सेवन करना चाहिए। अब यहां पर हमारे पास ज्येष्ठ नक्षत्र आ रहा है तो सीधे सप्तमी का प्रयोग करके सीधा इसको प्रयोग कर देंगे। तो शांति के लिए संताप शांतये, ठीक है, ज्येष्ठ नक्षत्र में ज्येष्ठे, तो इसमें ज्येष्ठ भी नहीं, इसमें ज्येष्ठेन आएगा। ठीक है, ज्येष्ठेन, केवड़ा केतकी सार बोलते हैं इसको, केतकी सार मिश्रित अम्भ मानी जल, ठीक है, सेवन करना चाहिए भजेत। उम्मीद है समझ में आ गया होगा। बड़ा सा ऊपर दिखाई दे रहा है, देखिए इसके लिए पूरा एक है। संताप शांतये चतुर्थी का के लिए है तो चतुर्थी का प्रयोग किया गया है। ज्येष्ठ नक्षत्र में सीधे ज्येष्ठ और ज्येष्ठेन तृतीया का प्रयोग और सप्तमी का प्रयोग किया गया है। केवड़ा के लिए केतकी सार का प्रयोग किया गया है, ठीक है। और मिश्रित मिश्रित जल के लिए मिश्रितम, मिश्रितम है ये, ठीक है, मिश्रितम अम्भा का प्रयोग किया गया है। और सेवन करना चाहिए विधिलिंग में भजेत का प्रयोग किया गया है। उम्मीद है समझ में आ गया होगा। और कुछ नहीं है इसमें, एक उदाहरण और दूंगा इसमें, क्योंकि ये सरल है, एक दो बार इसका इसको देखेंगे, अभ्यास करेंगे तो समझ में आ जाएगा, ठीक है। समझाने के लिए कुछ खास है नहीं, सीधे नक्षत्र में सप्तमी करनी है, इन शब्दों के बाद में जिसमें लगा उसमें सप्तमी करना था और इसमें तृतीया का भी प्रयोग किया गया, इसलिए मैंने यहाँ लिख दिया, भूल जाते हैं इसको कभी कभी, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। देखिए, पुष्टि के इच्छुक मनुष्य को पुष्य नक्षत्र में खीर का सेवन करना चाहिए, ठीक है। तो यह पुष्टि के, तो पुष्टि का जो इच्छुक है मनुष्य, उसमें क्या है, पुष्य नक्षत्र है ना, किसका सेवन करना चाहिए, खीर का, या पुष्य नक्षत्र के समय खीर खानी चाहिए, है, ये इस तरह से ही प्रयोग कर सकते हैं इस वाक्य को। तो पुष्टि काम, हाँ इसको पूरा बन जाएगा, पुष्टि काम मनुष्य या नरः, क्योंकि करता ही है। पुष्य यानी कि पुण्य, पुष्य नक्षत्र में, तो पुष्य नक्षत्र पुष्य, तो इसमें तृतीया बन जाएगा पुष्येण, ठीक है। सेवन करना चाहिए खीर का, खीर का सेवन करना चाहिए तो क्या बन जाएगा, पायसम करना चाहिए अश्नीयात, बस ये थे। सप्तमी विभक्ति आज समाप्त हो गई है, लंबी हो जाती है, कुछ लोग को समस्या हो रही है, कारण है इसका क्योंकि मैं थोड़ा सा विस्तृत में चला गया हूं ज्यादा। आज का समय इतना विस्तृत का है ही नहीं, शॉर्ट में समझाने का समय है, लेकिन मैं शॉर्ट में विश्वास नहीं करता क्योंकि शॉर्ट की चीजें अक्सर धोखा देती हैं और उनको सदियां लग जाती हैं। लगता उतना ही समय है, आप किसी भी माध्यम से जाइए। मैंने देखा है पुस्तकालय में तैयारी करने वालों को कितना कितना समय हो गया तैयारी करते हुए, वो उसी शॉर्ट पद्धति से कोई अपनाए हुए हैं। मेरे साथ के मुझसे पहले से जो अध्ययन कर रहे थे, उनको मुझसे भी बहुत साल पहले से अध्ययन कर रहे थे, पांच पांच छह साल पहले, वो आज भी हैं वहीं। कारण है उनका कोई बेस नहीं है उनका मजबूत। मैं संस्कृत की ही बात नहीं कर रहा हूं या सभी विषयों की बात कर रहा हूं। रीजनिंग है, अर्थमेटिक है, इंग्लिश है और बहुत सारे जनरल स्टडी है। वो जनरल स्टडी का तो एक ल्यूसेंट नाम की एक पुस्तक है, वो उसे ही पढ़ते रहते हैं चौबीस घंटे, पता नहीं उसमें क्या है। वो इस तरह से अध्ययन करने में मुझे तो कुछ खास नहीं लगा। खैर अपनी अपनी बातें हैं, मैं यहाँ कुछ कहना नहीं चाहता ज़्यादा। आज के लिए इतना ही। नमस्कार, जय हिंद।